नमस्कार, मैं ज्योतिष चौहान। मध्य प्रदेश में अब तक हम 40 से ज़्यादा विधानसभा कवर कर चुके हैं और आपको दिखा चुके हैं क्या कुछ मूड और माहौल चल रहा है फिलहाल मध्य प्रदेश में। आज उज्जैन में है, महाकाल की नगरी में। एक बार दिखाइए ज़रा, सामने जो है ये शाम का वक्त है और घाट पे हम लोग मौजूद हैं। सामने मंदिर है और आपको यहाँ शिप्रा नदी दिखाई देगी। यहाँ पर जो है घाट पर तमाम लोग भी हमारे साथ हैं बातचीत करने के लिए। तो उज्जैन में क्या कुछ चल रहा है, आज उज्जैन की जनता से बात करेंगे। तमाम जो है ज़्यादातर युवा भी हैं, कुछ और भी लोग हैं, तो सभी लोगों से बातचीत करने वाले हैं। तो इस बार क्या माहौल दिखाई दे रहा है यहाँ पर उज्जैन में और खासकर बात करें तो पूरे मध्य प्रदेश में?
माहौल तो बताने की ज़रूरत नहीं है। एक आम जनता होने के नाते मैं बताना चाहता हूँ कि जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने छलावा किया है, आम इंसान के साथ में दुख और तकलीफ से उनको गुजारा है, तो निश्चित ही कांग्रेस की सरकार बनने वाली है।
हाँ, अच्छा, बदलाव चाह रहे हैं।
जी बिल्कुल बदलाव चाह रहे हैं।
अच्छा, मामा की सरकार कैसी देखी है? और खासकर आप तो उस नगरी में हैं जहां पर मामा हमेशा आते जाते रहते हैं।
आ, आपने कंस मामा का नाम सुना ही होगा, वो भी इसी तरह के मामा हैं।
क्यों लगता है आपको?
क्योंकि जो काम उन्होंने करे हैं सिर्फ दिखावे के काम करे हैं। जो उन्होंने लालीपाप दिया अभी बहनाओं को हज़ार रुपये का, हज़ार रुपये तो उन किसी किसी बहनाओं के खाते में आए, मगर किस तकलीफ और किस स्थिति से उन्होंने वहाँ तक के पहुँचे हैं महिलाएं, वो वही जानती हैं।
लेकिन लेकिन उज्जैन के लिए तो कहते हैं बहुत कुछ का, किया, महाकाल लोक बना दिया।
उनको कितने सिर्फ भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार किया उन्होंने।
अच्छा,
आप जाके देखेंगे महाकाल लोक की दीवारों को तो अभी से उनमें सड़न लगने लग गई है।
हाँ, अच्छा,
जो मूर्तियां एक छोटी सी आंधी के अंदर गिर चुकी थी, उनमें करोड़ों रुपए का घोटाला करा है।
अच्छा, अच्छा।
ये कंस मामा ही है।
आ, इंदौर में हमने देखा कि बीजेपी ने टक्कर में बड़े नेता को उतार दिया। इससे पहले दिमनी से भी नरेंद्र तोमर को उतारा गया है। इस सीट का क्या माहौल दिखाई दे रहा है?
हार की बौखलाहट है जी, क्योंकि एक जो शुक्ला जो प्रत्याशी है कांग्रेस के, उन्होंने कोरोना काल के अंदर आ, हर लोगों की नीचे से लेके ऊपर तक के जो भी कोविड के अंदर जो परेशान हाल थे उनकी मदद की, ज़मीनी स्तर से की, निजी तौर पे की।
अच्छा, हाँ, अच्छा, हाँ,
तो उनको ऐसा लग रहा है कि अब बीजेपी हार की स्थिति में आ गई है, तो उनको लग रहा है कि बड़े नेताओं को उतार के कहीं ना कहीं हम सहानुभूति ले लेंगे, तो वो मुश्किल है।
अच्छा, हाँ, अच्छा। यहाँ का क्या माहौल है?
यहाँ का सातों सीटें कांग्रेस के पक्ष में, सातों सीटें कांग्रेस के पक्ष में।
सातों सीटें। ये तो भैया महाकाल की नगरी है और मोदी जी भी महाकाल का टीका लगा के चलते हैं, मामा जी भी चलते हैं।
सातों विधानसभा में महाकाल का आशीर्वाद है और वो आशीर्वाद सातों कांग्रेसियों को मिलना है।
अच्छा, कांग्रेस की क्यों कृपा आपको लग रही है कि भाई भगवान की कृपा उन पे होगी?
कांग्रेसी हमें मामा जी है ना, कंस मामा है तो महाकाल कैसे उनका नहीं होंगे वे।
मामा जी पे तो हो सकती है ना? नहीं, ऐसा देखिए मुख्यमंत्री है।
परिवर्तन का मन बना चुकी है अब जनता।
अच्छा,
18 साल से मध्य प्रदेश में Shivraj Singh Chauhan जी की सरकार थी, अब परिवर्तन का मन बना चुकी है जनता कि अब कांग्रेस की सरकार को लाना है, वो शिवराज जी को पहुंचाना है।
हाँ, अच्छा, अच्छा।
ये सब।
तो मामा जी जो इतने सारे योजना और लास्ट वक्त में जो बहनों के लिए किया है, लगता नहीं एक मास्टर स्ट्रोक के तरीके से है।
नहीं, मामा जी ने जो लास्ट वक्त जो ये योजना का किया, ये कोरोना के समय में कहाँ गए थे?
हम्म
जब जनता परेशान थी, जब कुछ ना रोजगार था, कुछ भी नहीं था, सब लॉकडाउन था, जब हज़ार रुपये डाल देते तो जब बहनों को थोड़ी राहत मिलती।
हम्म हाँ
अब जब जाने वाली है इनकी सत्ता, जब जाके हज़ार रुपये डाल रहे हैं, ऐसा।
अच्छा। और यहाँ का सीट का क्या दिखाई दे रहा है? यहाँ पर सीट पर क्या टक्कर है, क्या है?
नहीं, सीट पे टक्कर तो है, अब पैंतीस साल से एक ही विधायक को देख रहे हैं उज्जैन उत्तर विधानसभा में, तो परिवर्तन इधर भी चाह रहे हैं, उत्तर उत्तर विधानसभा में परिवर्तन चाह रहे हैं।
अच्छा। हाँ। अच्छा। अच्छा, परिवर्तन चाह रहे हैं। और प्रदेश में क्या लगता है कि कितनी फाइट है या किसका ज्यादा पलड़ा भारी है?
कांग्रेस की सरकार बन रही, Kamalnath जी की योजनाओं पे हमको भरोसा है।
अच्छा।
Kamalnath जी की योजना है सौ रुपये, दो सौ दो सौ यूनिट सौ रुपये में, वो सौ यूनिट माफ़।
हाँ। अच्छा। तो मामा जी ने अठारह साल रहे तो उन पर भी तो कुछ भरोसा होना चाहिए ना।
मामा जी ने देखो, मामा जी के राज में जो जो सौ यूनिट, किसान परेशान है,
हम्म। अच्छा।
हाँ सही है।
बिजली के बिल जो इतने बढ़ बढ़ के आ रहे हैं, ये परेशान है, सभी परेशान है।
हाँ, पीछे से चाचा भी मुंडी हिला रहे हैं, क्या कह रहे हैं? जरा आगे आइए। हाँ, क्या कह रहे हैं?
मामा जी के राज में कल ही मेरे बच्चे तोक ले गए थे लाइट के।
अच्छा।
मैं भोपाल जिला का ही हूँ।
अच्छा, भोपाल से हैं।
हाँ बिजली विभाग में बिल भी भर दिया जब भी नहीं मानिया।
हाँ। अच्छा, बिजली विभाग में है। अच्छा, तो मामा को लाना चाह रहे हैं या फिर क्यों नहीं आएंगे?
मैं नहीं, मामा तो आएगा ही नहीं। नहीं, उनके
अब बड़े बड़े चेहरे को उतार दिए, देखिए मंत्री से लेकर और सांसद तक।
आएगा जब भी नहीं आएंगे मामा।
है?
हाँ।
कैंडिडेट उतारने के केंद्रीय मंत्रियों को लेके आ रहे हैं, उनके पास मतलब स्थानीय कोई कार्यकर्ता ही नहीं है उतारने के लिए, मंत्रियों को मतलब जो उतार रहे हैं, ये उनकी हताशा है।
अच्छा, अच्छी बात है ना भाई, इतने बड़े वो वो पूरी तैयारी के साथ उतरेंगे ना मैदान में।
कांग्रेस में तो मतलब जो छोटे छोटे कार्यकर्ता भरत शंकर जी जोशी जी यूथ कांग्रेस के, वो मतलब जो है कांग्रेस के थे और मतलब जो कोविड में उन्होंने बहुत काम किया उन्होंने।
हाँ हाँ। अच्छा।
मतलब यहाँ तो कांग्रेस के पास कैंडिडेट ही कैंडिडेट है, लेकिन बीजेपी के पास कोई
अच्छा।
कहाँ कैंडिडेट है?
कैंडिडेट ही नहीं है यहाँ पे।
हाँ।
कहाँ कैंडिडेट है?
हाँ।
भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति और तैयारी है, देखिए आप, हमने चार लिस्ट में हमारे अधिकृत सारे प्रत्याशी घोषित कर दिए भारतीय जनता पार्टी, अभी तक ये एक भी प्रत्याशी घोषित नहीं कर पाए।
अच्छा। हाँ।
अंतरकला है, सूझ नहीं पड़ रही है, वो किस बेस पे जाएंगे, किस बेस पे ये चुनाव लड़ने जाएंगे और इनके क्या काम है?
अच्छा। हाँ। हाँ। तो ये बताइए कि हाँ।
Kamalnath जी पहले भी झूठ बोलते थे, झूठ बोल के सरकार में आए।
हम्म।
Kamalnath जी ने झूठ बोला कि मैं सारे किसानों का कर्जा माफ कर दूंगा, सरकार बन, जिस दिन बनेगी पहला मेरा काम किसानों का कर्जा माफ करना होगा।
ठीक है।
नहीं कर पाए, अट्ठारह महीने चले गए।
हाँ।
उसी बात को लेकर के इन्हीं के एक नेता जब उनसे किसानों के सिंधिया जी किसानों के हित में जब उनने बात करने गए, उनकी आवाज़ को दबा दिया गया।
सिंधिया जी। अच्छा, ये बताइए, चलिए सुनिए सुनिए आप सवाल नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसे नहीं, पहले सवाल सवाल एक एक करके, है ना।
और, और, और बात करते हैं आप उज्जैन में
आपने कहा सिंधिया जी इसी मुद्दे को लेकर जो है वो बीजेपी में चले गए, तो बीजेपी में जाने के बाद उनको दो लाख का तक का कर्ज माफ करवाना चाहिए, सड़क पे आना चाहिए था ना।
बिल्कुल कर्जा माफ हुआ है किसानों का। आप पूछिए, आप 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 यू
मैं खुद किसान हूँ, मेरी खुद की जमीन है ये बंडनगर रोड पे, कर्जा माफ नहीं हुआ।
अच्छा।
Kamalnath जी के इसमें हुआ था इक्यावन हजार रुपये कर्जा माफ, उसके बाद एक लाख रुपये हुए तो उसके बाद थर्ड चरण की योजना थी दो लाख की।
अच्छा।
जब सिंधिया जी सड़क पे उतरने का बोला था कि मैं सड़क पे उतर रहा हूँ किसानों के लिए, उसके बाद तीन साल हो गए वो दिखे ही नहीं, बोलते ही नहीं दिखे कि किसान शब्द क्या होता है उनके मुंह से अभी तक।
उनकी बात ही नहीं सुनी ना, उनकी बात ही नहीं सुनी Kamalnath सरकार ने।
नहीं तो बीजेपी को सुनना चाहिए ना।
सुन रहा बीजेपी और बीजेपी की सरकार में किसानों के बहुत सारी योजना है, युवाओं के लिए योजना है। ये कहते हैं कि उज्जैन में युवाओं के लिए रोजगार नहीं है। मैं इनको बताना चाहता हूँ, मुख्यमंत्री युवा उद्यमी योजना एक लाख से एक करोड़ तक का लोन सरकार ब्याज भरेगी। आप
भैया दो लो एक एक करोड़ रुपए, एक एक करोड़
क्या दे रही देवाओ आप एक करोड़ रुपए देवाओ।
उसका ब्याज सरकार
अभी चालीस दिन तक पानी नहीं गिरा, ठीक है, इनके पटवारी थे छुट्टी पे। आज किसान को बीमा हो गया, बाकी बीमा राशि अभी तक नहीं डली। आचार संहिता लग गई, एक तारीख को डलेगी, सात तारीख को डलेगी, डली ही नहीं, चालीस दिन तक।
ठीक है, ये कह रहे हैं भैया एक लाख से लेकर एक लाख से एक करोड़ तक।
एक करोड़ तक
अच्छा, एक लाख से एक करोड़ रुपए तक जो है वो दिया जाएगा, को ब्याज नहीं है,
ब्याज सर नहीं है, सरकार भरेगी उसका ब्याज।
सरकार भरेगी। भैया क्यों नहीं लेते आप?
मैं तैयार हूँ, मैं तैयार हूँ, दिलवा दीजिए, दिलवा दीजिए।
लो लो, आप जाइए।
इनकी योजना में सिर्फ कागज दिखते हैं, इतने सारे कागज, ये लिया वो लिया वो लिया, और आखिर में जाके बोले अब कुछ नहीं हो पाएगा इसमें, क्योंकि
लोगों को फायदा हुआ है, लोन दिया है लोगों को, ने होटलें बनाई है उज्जैन में, और आज तक के सरकार भी आप मेरे मित्र ने बनाई है।
आपने बनाई नहीं बनाई?
मैं चलो मैं नाम गिनाता हूँ, ऐसे दस से बीस, आप चलिए बैंक, सरकार ने उनकी गारंटी ली, वो उसमें ब्याज सरकार भर रही है और बिल्कुल लोगों को रोजगार मिल रहा है।
हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ।
अभी यही उज्जैन की दक्षिण विधानसभा में प्रतिभा सिंथेटिक्स हमारे वहीं के विधायक डॉक्टर मोहन यादव जी लाए, जिसे लाखों लाख लोगों को रोजगार मिलेगा।
हाँ। अच्छा, एक सवाल जो है, एक सवाल लगातार, एक सेकंड भैया, एक सेकंड, एक एक करके, एक एक करके रुक जाना, सवाल सवाल उनको रोको, सवाल है ना।
और वो प्रतिभा
एक सवाल जो है वो मध्य प्रदेश में बार बार घूम रहा है कि बीजेपी को ऐसे क्या आन पड़ी थी कि केंद्र से नेताओं को उतारना पड़ा अपने जमीन पर?
भारतीय जनता पार्टी एक केडर बेस्ड पार्टी है, वहाँ कोई बड़ा और कोई छोटा नहीं, कोई कैलाश जी नहीं।
अच्छा,
भारतीय जनता पार्टी के अंदर केंद्रीय मंत्री की भी वही वेटेज रहता है और बूथ अध्यक्ष का भी वही वेटेज रहता है।
तो क्या ऐसा माना जा सकता है कि आने वाले टाइम में जो है वो प्रधानमंत्री भी मुख्यमंत्री के चुनाव लड़ सकते हैं?
बिल्कुल लड़ सकते हैं, बिल्कुल लड़ सकते हैं।
सांसदों को उतारना पड़ेगा इनको विधायक के चुनाव के लिए।
भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता अपने काम के बेस पे जनता तक जाएगा, चाहे वो कितना बड़ा।
भैया इनके यहाँ कह रहे हैं, सुनिए, नहीं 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 सुनिए सुनिए, वो कह रहे हैं कि इनके यहाँ कोई बड़ा नहीं, कोई छोटा नहीं, किसी को भी, एक सेकंड भैया रुक, एक एक सवाल, वो कह रहे हैं कोई बड़ा नहीं कोई छोटा नहीं, आने वाले टाइम में जरूरत पड़ेगी तो प्रधानमंत्री भी जमीन पे उतरेंगे, इतने जमीनी नेता है।
ये कांग्रेस में होता है, ये कांग्रेस में होता है।
बिल्कुल जमीनी नेता है।
ये लड़ा है इनके राष्ट्रीय
एक मिनट,
एक सेकंड,
अध्यक्ष को।
एक मिनट, बिल्कुल जमीनी नेता है।
एक एक करके ना।
इनके कार्यकर्ता का कोई एक बड़ा हॉस्पिटल बता दीजिए हमको जो किसी कार्यकर्ता ने खोला हो।
हाँ। हाँ।
नहीं तो इनके मंत्री ने इतना बड़ा हॉस्पिटल खोल दिया प्राइवेट उज्जैन में, क्यों सरकारी हॉस्पिटल नहीं थे क्या?
हम्म हाँ।
तो कोई कार्यकर्ता ने खोला क्या इनके इतना बड़ा हॉस्पिटल? बड़ा हॉस्पिटल खोला इनके मंत्रियों ने, इनको सिर्फ, इनको सिर्फ टाट पट्टी बिछाने के लिए
हम्म अच्छा, इन्होंने, हाँ
किसी छोटे कार्यकर्ता को विधानसभा का टिकट दे देते हैं।
है, नहीं देंगे। पच्चीस तीस साल से एक को टिकट देंगे।
इनका कार्यकर्ता जाता है, बूथ पकड़ा देते हैं, पन्ना बना देते हैं, ये बना देते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं करते हैं।
हम्म। हाँ।
कांग्रेस में हर कार्य कार्यकर्ता
लेकिन वो कह रहे हैं ना हमारे पास हमारे पास चेहरे हैं। भैया एक एक करके बात कर, रुक जाओ रुक जाओ। वो कह रहे हैं इतने चेहरे हैं, इतने चेहरे हैं कि भाई जरूरत नहीं है ना।
तो ये बड़े बड़े नेताओं को क्यों उतारना पड़ रहा है?
कहाँ है चेहरे होते तो इतने इतने सारे चेहरे काहे के लिए लेके आते हैं?
चेहरे होते तो।
हाँ
बड़े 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 अगर इतने चेहरे इनका तो छोटे कार्यकर्ता को लेने आना इनकी, इनकी तैयारी रहती है।
तो छोटे कार्यकर्ता कहाँ है?
ये बोलते हैं हम तो चेहरे पे लड़ते ही नहीं है।
ठीक है, लाडली बहना योजना का क्या तोड़ है आपके पास है ये बताइए कि आप कह रहे हैं कि चलो शिवराज की सरकार बनेगी, क्या तोड़ है? वो कह रहे हैं कि एक बहनों को एक एक हजार देने हैं, फिर साढ़े बारह सौ।
Kamalnath जी ने बोल दिया हम पंद्रह सौ रुपए देंगे, सौ यूनिट भी।
पंद्रह सौ
आज सबसे बड़ा मुद्दा अगर देखा जाए, आम जनता परेशान है बिजली से। बिजली का बिल लाख रुपए, सवा लाख रुपए, किसी का पंद्रह हजार बीस हजार से कम नहीं आ रहा है। Kamalnath जी ने बोला अगर हमारी सरकार बनती है तो सौ यूनिट बिजली का बिल बिल्कुल तरीके से माफ रहेगा। अगर दो सौ, दो सौ यूनिट, दो सौ यूनिट अगर बिजली का बिल बनेगा तो दो हाफ रहेगा।
और पंद्रह महीने की सरकार, उसका भी बिल सौ रुपये से दो सौ रुपये ज़्यादा बिल नहीं आ रहा था।
उसके पहले भी अगर अगर पंद्रह महीने की सरकार में अगर बिजली का बिल उठा के देखेंगे तो सौ यूनिट सौ रुपये से ज़्यादा किसी का बिल नहीं आया,
एक सवाल और, सिंधिया जी जो चले गए बीजेपी में उसका कितना नुकसान होगा?
कोई नुकसान नहीं हुआ। ये नुकसान हुआ कि हमारी सरकार एक बार गिर गई, ये नुकसान था हमारे लिए।
वो इस बार फुल फुल फ्लेस में सरकार बनाएंगे, 150 प्लस से सरकार बनाएंगे।
अच्छा, तो बीजेपी भी यही कह रही है एक सौ पचास, अब तीन सौ सीटें तो यहाँ पर है नहीं।
तो बीजेपी तो कुछ भी कहते, पिछली बार भी कह रही थी कि हम 200 लाएंगे, तो लाए थे क्या?
बीजेपी तो बोलते थे इस बार तीन सौ पार, पचास और क्या लोग खरीद के लिए आएंगे।
पिछली बार जनता ने नकार दिया था।
एक एक करके भैया, एक एक करके, हाँ बताइए।
अरे ये खरो
बीजेपी तो पिछले चुनाव में भी बोली थी कि हम एक सौ पिचहत्तर लाएंगे, 180 लाएंगे, कितनी लाए थे?
हाँ हम्म
जनता ने नकार दिया था। अब वो 230 में से 300 भी कह सकते हैं।
लेकिन सवाल ये वो कहेंगे ना, वो कहेंगे ना कि आपके नेता ऐसा क्यों थे जो चले गए?
कुछ गद्दार थे, ये ले गए चले गए,
हाँ तो भैया जाना नहीं चाहिए था ना अगर Kamalnath को इतने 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 एक सेकंड भैया मैं इनसे भी सवाल कर रहा हूँ ना, ये कह रहे हैं कि आपको अगर था कि भैया बचा के रख सकते थे तो रखना चाहिए था नेताओं को।
नहीं तो कुछ गद्दार थे, गद्दार चले गए। अब इसमें हम एक सौ प्लस, 150 प्लस से सरकार बनाएंगे।
अगर फिर से चले गए फिर क्या करेंगे? अगर फिर से चले गए तो?
अब नहीं जाएंगे ना, ऐसे लोग ही नहीं हमारे पास।
अच्छा
सब कांग्रेस पार्टी के ईमानदार और सच्चे कार्यकर्ता हैं।
चलिए भैया, एक सवाल ये भी बनता है कि भैया एक सवाल उठ रहा है कि सिंधिया जी जो गए तो काफी करोड़ों करोड़ों में जो है वो डील हुआ।
ये बिल्कुल निराधार बातें हैं।
हाँ
सिंधिया जी सच्चाई के एक सच्चे सिपाही हैं।
पैंतीस पैंतीस करोड़ में बिके हैं।
अच्छा,
जब जब उनको लगा कि मैं मेरे जनता की आवाज़ को, मेरे जनता के काम को इनसे नहीं करा पाऊंगा और ये आम लोगों को और दबाने की, आम लोगों को आवाज़ को दबाने की का प्रयास कर रहे हैं, तब उससे प्रभावित होकर और भारतीय जनता पार्टी की रीति नीति और विकास के कामों से प्रभावित होकर सिंधिया जी ने सही रास्ता अपनाया है।
लेकिन 2020 से पहले, 2020 से पहले 2000 कामों से काम से प्रभावित हुए। 2020 से पहले सिंधिया जी गद्दार थे, वो भ्रष्टाचारी थे, है ना, उनको तरह तरह की बातें करती थी बीजेपी, लेकिन अब वो आते ही एकदम से अगले दिन से बदल गए।
देखिए देखिए मध्य प्रदेश में digvijay singh जैसे भी मुख्यमंत्री हुए हैं, जिनका नाम मिस्टर बंटाधार हुआ करता था उस समय।
हाँ हाँ नहीं, मैं सिंधिया जी पे बात कर रहा हूँ।
नहीं, हाँ मैं भी सिंधिया जी पे आऊंगा इसके बाद। और वही digvijay singh जी, digvijay singh जी का जब यहाँ मध्य प्रदेश में शासन था तो सड़कों के पते ही नहीं थे, गड्ढे में सड़क थी या सड़क में गड्ढा था।
यहीं पास के 50 किलोमीटर में इंदौर है, हमारे उज्जैन से पास में, वहाँ जाने के लिए 5 घंटे होते थे।
ठीक है, सड़क से याद आया, एक सवाल याद आया।
हम हम।
मामा जी ने कहा है कि पांच लाख किलोमीटर हमने पूरे प्रदेश में सड़क बनाई है, कैसे देखते हैं?
ठीक है,
पांच लाख किलोमीटर, पहले साठ हजार किलोमीटर सड़कें थी, वो भी टूटे फूटे गड्ढे वाले।
अभी भी वही स्थिति है। आप ग्रामीण क्षेत्र में जाके देखें, गड्ढे गड्ढे मिलेंगे आपको। इसके अलावा है क्या शिवराज मामा का? सिर्फ गड्ढे मिलेंगे आपको। हाँ, करोड़ों रुपए इन्होंने सड़क निर्माण के उसमें योजनाओं में निकाले हैं, सब हड़प कर गए इनके मंत्री और संतरी सब।
ठीक है, आप बताइए, यूथ है, यूथ क्या सोच रहा है इस बार?
इस बार मध्य प्रदेश के अंदर Kamalnath जी की सरकार बन रही है।
हाँ,
बीजेपी सरकार में केवल और केवल घोटाले हुए हैं। व्यापम घोटाला देख लो, महाकाल लोक घोटाला देख लो, सिपरा शुद्धिकरण के नाम पे घोटाला देख लो, केवल और केवल भ्रष्टाचार हुआ है मध्य प्रदेश के अंदर और इसके अलावा कुछ।
वो तो कह रहे हैं, वो कहना है कि Kamalnath जो आरोप लगा रहे हैं उसका बेस क्या है? जो पचास परसेंट कमीशन का आरोप लगा रहे हैं लगातार Kamalnath अपने हर भाषण में।
ये ना महाकाल महाकाल कॉरिडोर में
पटवारी भर्ती में देख लो आप, पटवारी भर्ती में ले रहा है, ट्रांसफर के नाम पे ले रहा है।
एक ही इंस्टीट्यूट से कई कई बच्चे एक ही इंस्टीट्यूट से पास हुए। उज्जैन उत्तर के यहाँ पर के प्रभावी दावेदार भरत शंकर जोशी ने इसका मुद्दा भी उठाया और विरोध प्रदर्शन भी किया। क्या वजह थी कि एक ही इंस्टीट्यूट से इतने लोग पास हो गए? ये बात कर रहे हैं कि लाडली बहनाओं को इन्होंने योजनाओं में शामिल करा है, तो जीजाओं के लिए इन्होंने क्या करा? मैं आपसे पूछता हूँ, उज्जैन नगर निगम के ठेकेदारों का पिछले तीन साल से बकाया है, बिल भुगतान बकाया है, ये उनको पैसे नहीं दे रहेंगे और बहनों के लिए लाडली बहनों को योजनाओं से आकर्षित कर रहे हैं।
मैंने अगर चुपचाप वोट देंगे, चार करोड़ की संख्या है, मान लीजिए एक डेढ़ करोड़ भी चलेगी तो क्या होगा?
देखिए, बीजेपी जो है संविधान विरोधी पार्टी है, इसका जीता जागता उदाहरण है कि जनता जनार्दन ने पहले भी Kamalnath जी को ही वोट देकर जिताया था, लेकिन इन्होंने खरीद फरोख्त करके उस सरकार को गिरा दिया।
अच्छा।
लेकिन निश्चित रूप से डेढ़ सौ प्लस के साथ अभी हम सरकार बनाने जा रहे हैं।
ठीक है, आप ये बताइए, अब आते हैं थोड़ा सा विधानसभा के लेवल पे, ये बताइए कि धुरंधर उतारे हैं एक से एक बीजेपी ने, केंद्र से लाकर मंत्रियों को, महासचिव को, सांसदों को उतारा है यहाँ पर जमीन पर, आपके बगल के जिले में ही उतार दिया है, है ना, इंदौर में, इंदौर में कैलाश विजयवर्गीय को, तो लगता है आसपास के जिले पे प्रभाव रहेगा उनका?
देखिए, मैं आपसे पूछता हूँ, जैसे उज्जैन उत्तर है, यहाँ पर के सबसे मजबूत दावेदार है भरत शंकर जोशी, जो इंजीनियर हैंगे, एक डॉक्टर परिवार से बिलोंग करते हैंगे, तो आप ये अच्छा देखेंगे या कोई एक अनपढ़ को जो कुछ तो भी उठा के आ जाएगा तो वो जीत जाएगा?
अनुभवी नेता है ना भैया, बहुत सारे नेता आते हैं, अनुभवी नेता है, कह रहे हैं ग्राउंड पर उतारा है, कोई कोई पंद्रह साल से काम कर रहे हैं, पच्चीस साल से, तीस साल से, चालीस साल से, कैलाश विजयवर्गीय का इतना बड़ा लिस्ट रहा है अपने आप।
कैलाश विजयवर्गीय अनुभवी नेता है, तो उन्हें क्या जरूरत पड़ी कि मन से वो बोल रहे हैं कि इक्यावन हजार रुपए का इनाम है उस कार्यकर्ताओं को जो बूथ से बीजेपी को जिताएगा, उसको क्या जरूरत थी कि जया किशोरी की कथा का विरोध करे और उसको रुकवा दिया? आप बताइए मेरे को, क्या जरूरत थी उसको?
ठीक है, आपके बगल वाले विधानसभा के जिले का हो गया, ये बताइए कि उज्जैन में कैसी फाइट है?
उज्जैन में भरत शंकर जोशी एक युवा चेहरा है, शिक्षित है, युवा है और ऐसे फैमिली से बिलोंग करता है जो हमेशा ज़मीन से जुड़े रह के काम करती है।
उज्जैन उत्तर से।
अभी
एक सवाल और उठ रहा है पूरे प्रदेश में कि बीजेपी ने कई अपने मुख्यमंत्री का चेहरा उतारा है, कांग्रेस के पास तो एक ही है।
एक ही सौ के बराबर है।
अच्छा।
Kamalnath जी, Kamalnath ब्रांड है।
अच्छा, लेकिन वो भी तो इतने सारे ब्रांड उतार दिए, कह रहे हैं उनके सामने देखे सिंधिया जी भी कहीं ना कहीं अपने आप को मान रहे हैं रेस में, है ना। इसके बाद इसके बाद उसके बाद दिमनी से उतार दिया है उनको, इसके बाद कैलाश विजयवर्गीय जी हो गए हैं, इसके बाद शिवराज मामा है ही, मोदी जी उधर डबल इंजन की बात कर ही रहे हैं कि भाई डबल इंजन के नाम पे वोट है।
ब्रांड है, झूठ बोलने में ब्रांड है।
अच्छा,
झूठ बोल के झूठ का पुलिंदा लाएंगे, जनता को भ्रमित करेंगे।
कैलाश विजयवर्गीय को बीजेपी ने खूंटे से बांध दिया है। वो कह रहा था कि मेरे को मुख्यमंत्री बनना है, तो बोले चल संजय शुक्ला के आगे तेरे को पटक दिया, वहां पर से निपट जाएगा।
आम जो पब्लिक है उसका मतलब जो बिल्कुल परिवर्तन का मूड है, मतलब कांग्रेस को ही चाहती है, मतलब क्योंकि कांग्रेस का जो पंद्रह महीने का जो पिछली सरकार थी, मतलब उसमें मतलब जो कांग्रेस ने काफ़ी काम किए, जैसे बिजली के बिल भी कम करवाना और मतलब कई काम किए।
अच्छा, परिवर्तन का
और
ठीक है, चलिए आप भी बता दीजिए क्या माहौल है यहाँ का।
भाजपा में माहौल है एकदम।
अच्छा, भाजपा माहौल है, तो लगता है कितनी सीटें लग रही है?
डेढ़ सौ प्लस।
हाँ, किसकी?
भारतीय जनता पार्टी की।
पार्टी कौन?
कांग्रेस।
और क्यों कांग्रेस?
आज जो युवा है वो हमेशा बेरोजगार है भाजपा की सरकार में, और ये लोग धर्म के नाम पे वोट लेते हैं।
अच्छा। हाँ।
अब युवा समझदार हो गया, उसको पढ़ाई लिखाई पे ज़्यादा ध्यान देना, धर्म की जो बात है वो बाद में होएगी, पहले युवा की बात होएगी।
अच्छा, युवाओं की बात हुई। कौन?
कांग्रेस।
हाँ, कौन कौन? कांग्रेस। कांग्रेस
कांग्रेस कांग्रेस
इतना सोच के बोल रहे भैया।
कांग्रेस जीतेगी।
चलिए भैया देखिए ये घाट पे मौजूद है और पीछे जो है वो मंदिर का नज़ारा, शाम का वक्त है और ये देखिए घाट है और तमाम लोग जो है देश से और विदेश से भी यहाँ पर घूमने आते हैं। फिलहाल चुनाव को लेकर क्या कुछ माहौल चल रहा है, क्या कुछ चर्चाएं चल रही है, इस पर हम लगातार बातचीत कर रहे थे। इसी तरीके से दिखाएंगे आगे भी। फिलहाल के लिए नमस्कार।